हेलो फ्रेंज आज की रेसिपी वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज हम बना कर दिखाएंगे कठल की बीजो की सबजी जो की बनाना बहुत ही असान है और ये खाने में बहुत ही स्वादिश्ट लगती है जिसे भी आप इस तरह से कठल की बीज की सबजी बना कर खिल करते हैं तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम कठल की बीज ली है जो कि मार्केट में अभी इसली मिल जाती है और अभी पके हुए कठल में बहुत जादा मिल रहे हैं तो उसी की यह बीज है तो अच्छी तरह से पहले बीज को धो लेंगे तीन से चार बार पानी से धो लेंगे उसके बाद कूकर में सारे बीज को डाल देंगे उसके बाद एक गिलास पानी डाल देंगे तीन से चार सीटी लगाएंगे जादा बॉयल नहीं करेंगे तीन से चार सीटी में अच्छी तरह से बॉयल हो जाती है तो साथ में मसाले की भी तयारी कर लेंगे तो मैंने यहाँ पर ए लिए एक टमाटर लिए और हाप इंची अध्रक लिए तो सभी का पेश्ट बना लेते हैं तो कठल की बीज भी बॉयल हो गई है तो इसे अच्छी तरह से पहले ठंडी कर लेंगे उसके बाद सारे छिलके उतार लेंगे तो दो भाग में काट लेंगे सारे बीज को और उसके बाद सारे छिलके उतार लेंगे जो कि बहुत ही इजली उतार जाते हैं छिलके आप चाहो तो बॉयल करने से पहले भी छिलके उतार सकते हैं इस तरह से सारे छिलके उतार लेंगे तो चलिए रेशिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले गैस में बठाएंगे करहाई को और उसके बाद उसमें तेल डालेंगे जब तेल गर्म हो जाएगी तो यहाँ पर डाइस किया हुआ आलू को डीप फ्राइ करेंगे इसमें थोड़ी सी नमक डालेंगे और अच्छी कलर आने के लिए हल्दी पौरो थोड़ा सा डालेंगे जिसे की आलू का कलर अच्छा लगे देखने में अच्छी तरह डीप प्राइ होने के बाद सारे आलू को बाहर निकाल देंगे और बचे हुए तेल में एक चम्मच जीरा डालेंगे जीरा चटकने के बाद पिशा हुआ मसाला डाल देंगे मसाले में थोड़ी सी पानी आड़ करेंगे नहीं तो फिर मसाला नीचे से जल जाएगी अच्छी तरह मिक्स करने के बाद सुखा मसाला डालेंगे तो सबसे पहले हाप चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच धन्या पाउडर हाप चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्ज पाउडर आप अपने हिसाब से लाल मिर्ज पाउडर डाले और उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाले और अच्छी तरह से सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे और सब्जी में अच्छी कलर लाने के लिए एक चम्मच कास्मीरी लाल मिर्ज पाउडर डालेंगे जिसे की सब्जी का कलर अच्छा आए सारे मसालो को धीमी आज में फ्राई करेंगे और जब तक की अच्छी तरह से फ्राई ना हो तब तक घुनते रहेंगे मसाला को मसाला अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है तो अब यहाँ पर आट करेंगे फ्राई किया हुआ आलू और साथ में बीज को भी डाल देंगे दोनों को अच्छी तरह से मसाला में मिक्स करेंगे दो से तीन मिनट तक किसी तरह मसाला के साथ फ्राइ करेंगे थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे अब इसमें पानी डालेंगे तो आप यहां पर जितनी जौरत है उसी हिसाब से पानी डालेंगे मैंने यहां पर एक गिलास पानी डाली है अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे उसके बाद ढ़क कर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे कर दो से तीन मिनट तक पकने के बाद इसमें गरम मसाला का पाड़ा डालेंगे जिससे की सब्जी का काफी अच्छा टेस्ट आजागा दो से तीन मिनट इसी तरह पका लेंगे रेसिपी बनकर तयार हो गई है और ये देखने में कितनी टेस्टी लग रही है फ्रेंज कितनी आसान है न ये रेसिपी बनाना तो फ्रेंज आप भी इस तरह से ट्राइ कर सकते हैं और सुपर टेस्टी टेस्टी कठल की बीच की सब्जी बनाएं और आप इसे रोटी पूरी या चावल के साथ इंजॉई कर सकते हैं तो आपको सुपर टेस्टी रेसिपी कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताईएगा रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, सेयर और सस्क्राइब जरूर करें